दोस्तों को प्यार भरा नमस्ते। मैं हूं SHALINI VARMA. आज फिर से हाजिर हूं आपके लिए ढेर सारे प्यारे प्यारे angel numbers को लेकर, जो angel numbers आप अपनी डेली रूटीन लाइफ में यूज कर सकते हैं, जब जिसकी जरूरत पड़े इस्तेमाल करिए। ढेर सारे नंबर से आप लोग बहुत परेशान हो जाते हैं। ढेर सारे नंबर देने का मतलब ये नहीं है कि आप सारे नंबर से अपना हाथ या शरीर भर लें, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपको आपकी प्रायोरिटीज तय करनी आनी चाहिए, कब किस नंबर की आपको जरूरत है। नंबर्स नोट करके रखिए, जिस नंबर की जब जरूरत हो सिर्फ तभी तो इस्तेमाल करिए, उसको सारे नंबर्स एक साथ यूज करने की कभी भी जरूरत नहीं पड़ती है। और किसी भी चीज पे हमको इतना डिपेंड होना भी नहीं है कि आप सारे ही नंबर सारी प्रॉब्लम्स के लिए एकाएक लिख लें। एक एक problem solve करिए, जो जरूरत है वो नंबर को इस्तेमाल करिए। तो आज आपको देने जा रही है बहुत छोटे छोटे प्यारे प्यारे से ऐसे angel numbers जो रोजमर्रा की लाइफ में आपके लिए यूजफुल हो सकते हैं। तो हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहला जो नंबर देने जा रही हूं वो देने जा रही हूं आपको ऑरा के लिए। हमारी ऑरा क्या है? हमारा ही एक हिस्सा है। जैसे हम हैं, हमारा ही रिफ्लेक्शन है हमारी ऑरा। हम स्वस्थ हैं तो वो चीज हमारी ऑरा में नजर आती है, और अगर हमारी ऑरा खराब दिख रही है मीन्स कहीं ना कहीं फिजिकल मेंटल हम भी वीक हैं, अनहेल्दी हैं। तो ऑरा हमारा रिफ्लेक्शन है। ऑरा अगर आपकी डैमेज है तो जाहिर सी बात है आपको बीमारियां परेशानियां बहुत ज्यादा शरीर में हो रही होंगी, मेंटल भी फिजिकल भी। तो डैमेज ऑरा को रिपेयर करने के लिए, ऑरा कैसे डैमेज होती है? गलत चीजों को सुनने से, गलत चीजों के गलत संगत में रहने से, गलत लोगों के साथ बैठ के गॉसिप्स करने से, कोई निगेटिव माहौल में आप बहुत लंबे समय रहते हैं, आप बहुत ज्यादा निगेटिव बातें सोचते हैं, इन सारी चीजों से ऑरा होती है खराब। तो ऑरा जब खराब हो जाती है तो जाहिर सी बात है एक आउटर लेयर है हमारे शरीर पे, अगर वो स्ट्रांग है, ऑरा स्ट्रांग है, तो किसी भी निगेटिविटी का असर हमारे ऊपर जल्दी नहीं पड़ता, क्योंकि उसको ऑरा की लेयर्स को भेदते हुए, छेदते हुए अंदर आना पड़ता है। तो ऑरा अगर कमजोर है, वीक है, तो हर चीज का असर आपके ऊपर बहुत ज्यादा हो जाता है। और ऑरा स्ट्रांग कैसे बनती है? मेडिटेशन से बनती है, हीलिंग से बनती है, पॉजिटिव सोच से बनती है। जितना आप नेचर के पास रहेंगे आपकी ऑरा स्ट्रांग रहेगी। इन सारी चीजों से ऑरा बनती है स्ट्रांग। तो अगर आपकी ऑरा वीक है तो आप कौन सा angel number लिखेंगे? आप लिखेंगे angel number 811, 811 number. 811 angel number को किसी भी कलर के पेन से लेफ्ट बॉडी पार्ट पे लिखिए। अगर आपको ऐसा फील होता है कि मेरे अंदर भी बहुत निगेटिविटी आ गई है, मेरी ऑरा भी खराब हो चुकी है, बहुत ज्यादा मैं निगेटिव सोच रही हूँ, तो आप अपने ऑरा को, डैमेज्ड ऑरा को रिपेयर करने के लिए, ऑरा को स्ट्रांग बनाने के लिए 811 नंबर को लिखना शुरू करिए और थोड़ा सा मेडिटेशन, हीलिंग की तरफ, नेचर की तरफ खुद को मोड़ दीजिए। आपकी ऑरा खुद ब खुद कुछ दिनों में आपको स्ट्रांग फील होने लगेगी, आप पे छोटी छोटी चीजों का जल्दी से असर नहीं होगा। तो ये पहला नंबर हो गया ऑरा को, डैमेज्ड ऑरा को रिपेयर करने के लिए। दूसरा जो आपको नंबर देने जा रही हूं उन लोगों के लिए है जो न्यू अपॉर्चुनिटीज को खोज रहे हैं। आपको लग रहा है कि जीवन में सब कुछ थम सा गया है, आप जॉब कर रहे हैं लेकिन मन नहीं लग रहा आपका, आप कुछ और नया करना चाहते हैं, कोई बिजनेस कर रहे हैं उसको एक्सपैंड करना चाहते हैं, मीन्स कुछ नया अपॉर्चुनिटीज चाहते हैं अपने लिए। angel number 1111 1111 अपने लेफ्ट बॉडी पार्ट पे लिखना शुरू करिए। ये जो नंबर है ना, संभावनाओं के दरवाजे को आपकी तरफ खोल देता है। यानी जो नई अपॉर्चुनिटीज हैं, जो आपके लिए यूजफुल हो सकती हैं, जो आपके हाईएस्ट गुड के लिए हो सकती हैं, तो उन दरवाजों को आपके लिए खोलेगा। तो पॉजिटिव सोच के साथ पूरे एफर्ट्स भी लगाइए और साथ में लिखिए ये नंबर, ताकि यूनिवर्स भी आपको हेल्प करना शुरू कर दे और नई नई अपॉर्चुनिटीज आपके सामने आने लगे। तो ये दूसरा जो नंबर है नई अपॉर्चुनिटीज को अट्रैक्ट करने के लिए है। किसी भी कलर के पेन से आप इन नंबर्स को अपने बॉडी पर लिख सकते हैं और जब तक आपको लगे कि अभी मेरा काम नहीं हुआ है तब तक इन नंबर्स को लिखते रहिए। जब लगे काम हो गया है लिखना बंद कर दीजिए। तो इस तरह से इन नंबर्स को यूज किया जाता है। तीसरा नंबर जो बताने जा रही हूं, अगर आप फंस गए हैं किसी ऐसी जरूरत में जहां किसी की मदद की जरूरत है, मतलब किसी ऐसी मुश्किल में फंस गए हैं जहां किसी के हेल्प के बगैर आप बाहर नहीं आ पा रहे हैं, आपको चाहिए कि कोई ना कोई आपकी मदद करे। कभी ना कभी लाइफ में सिचुएशन ऐसी आ जाती है, कभी आधे रास्ते आप आ रहे हैं, आपकी गाड़ी खराब हो गई, या कहीं और ऐसी जगह पे आप स्टक हो गए हैं जहां किसी और की मदद के बिना आप निकल नहीं सकते हैं, तो लिख दीजिए angel number 917 917 917। चैंट करना शुरू कर दीजिए। अगर आप ऐसी जगह पे फंसे हैं जहां आपको अर्जेंट किसी की हेल्प की जरूरत है, तो अर्जेंट हेल्प के लिए लिख दीजिए angel number 917 917 किसी भी कलर के पेन से। अगर रास्ते में फंसे हैं, पेन भी नहीं है, आप उंगली से ऐसे करके लिख दीजिए, ऐसे 917 लिखिए हाथ पे और लगातार चैंट करिए 917 917 917। कोई ना कोई व्यक्ति आपकी मदद के लिए आगे जरूर बढ़ेगा और मुश्किल से निकालने में आपका हाथ थामकर आपको मुश्किल से जरूर निकाल लेगा। तो दोस्तों ये है अर्जेंट हेल्प के लिए, जब भी जरूरत हो इस नंबर को इस्तेमाल करिए। अब ये ऐसे नंबर हैं जो रोज यूज करने की जरूरत नहीं है। जिस दिन आप मुश्किल में फंसे हैं उस दिन आपने नंबर लिखा, काम हो गया, उसके बाद आपने नंबर लिखना बंद कर दिया। तो पूरी बॉडी को भर लेने की जरूरत नहीं है। आप लोग मिसअंडरस्टैंड कर रहे हैं नंबर्स को। जो जरूरत है उसको इस्तेमाल करिए, जरूरत पूरी हो गई इस्तेमाल करना बंद कर दीजिए। दो नंबर और देने वाली हूं आपको।
एक नंबर आपको दे रही हूं उन लोगों को जिनके घर में बड़ी अशांति रहती है, ऑफिस में बड़ी अशांति रहती है, यानी एक ऐसा व्यक्ति जो शांति की खोज में है, जिसको मेंटल पीस चाहिए, उसके घर में बहुत स्ट्रेस है, टेंशन है, फैमिली मेंबर्स आपस में लड़ रहे हैं, उसे बहुत स्ट्रेस हो रहा है, वो उस लड़ाई का पार्ट नहीं है लेकिन तू तू मैं मैं जो घर में रोज हो रही है उससे वो बहुत परेशान है, ऑफिस में भी चिक चिक रोज हो रही है जिससे वो बहुत परेशान है। और अगर अपने लिए ढूंढ रहे हैं मेंटल पीस, मतलब शांति का माहौल अपने आसपास चाहिए, कहीं पर भी, घर हो, ऑफिस हो, सोसाइटी हो, कहीं पर भी अगर कोई व्यक्ति अपने लिए शांति का माहौल ढूंढ रहा है तो उसके लिए है angel number 300600, 300600। इस नंबर को कुछ दिन लिखना शुरू कर दीजिए। आसपास आपके जो माहौल है उसमें से लड़ाई झगड़ा थोड़ा कम होगा, और वो लड़ेंगे भी तो लड़ेंगे, आपके आसपास नहीं लड़ाई झगड़ा होगा, मीन्स आप मेंटल पीस में रहेंगे। तो ये बहुत खास नंबर है, हर व्यक्ति को कभी ना कभी जरूरत पड़ सकती है, लिख कर रखिए, जब जरूरत हो तब इस नंबर को इस्तेमाल करिए। 300600 ये आपका नंबर है। लास्ट नंबर जो आज आपको देने जा रही हूं वो है कंफ्यूजन के लिए। मैं ये देखती हूं कि बहुत सारे लोग अपनी प्रायोरिटीज को खुद नहीं जानते हैं, वो खुद ही कंफ्यूज हैं, उनको ये करना है कि ये करना है, ये परचेज करना है कि ये परचेज करना है, तो ये है मेंटल कंफ्यूजन। तो जो आपको नंबर देने जा रही हूं ये है कंफ्यूजन को क्लियर करने के लिए, हर तरह का कंफ्यूजन क्लियर, मतलब जब आप डिसीजन ना ले पा रहे हो, जब आपको पता ही ना हो कि मुझे क्या करना है, क्या करना मेरे लिए सही रहेगा, तब आप इस एंजल नंबर को लिखेंगे। नंबर है 808, जो आपकी मेंटल कंफ्यूजन दूर करेगा। जब भी दोराहे पे खड़े हो, 808 मीन्स दिमाग से उथल पुथल कंफ्यूजन जो भी है, उलझन जो भी है, उसको दूर करेगा 808। इस नंबर को लिखिए, इसको भी रोज लिखने की जरूरत नहीं है। जब आपको ऐसा लगे कि लाइफ के इस मोड़ पे मैं सही डिसीजन नहीं ले पा रहा हूं, तब फिर आपको मेंटल कंफ्यूजन को दूर करने के लिए इस नंबर को लिखना चाहिए। तो दोस्तों ये है कुछ अच्छे angel numbers जो आपके लिए बहुत यूजफुल हो सकते हैं। मैं हूं शालिनी, अगले वीडियो में फिर से मिलूंगी, तब तक सबको प्यार भरा नमस्ते।